नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RKM study centre पे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jharkhand b.ed admission session 2023-25 के लिए। तो यहाँ पे आपका जो है वो आखिरी मौका है, अगर आप इस सेशन के अंतर्गत अपना एडमिशन लेना चाहते हैं तो अब जो है वो आपके पास आखिरी मौका है, आप जो है वो एडमिशन ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि आपका जो है वो लगभग चार काउंसलिंग यहाँ पे हो चुका है एंड चारों काउंसलिंग का यहाँ पे कंप्लीट जो वो प्रोसेस है वो आपका बीस दस बीस अक्टूबर तक जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपका jharkhand b.ed admission के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट जो है वो जारी नहीं किया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी भी कंफ्यूज में हैं, कंफ्यूजन में है कि उसका ओपन राउंड में एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा, कब से आपका ओपन एडमिशन जो है वो स्टार्ट होगा। तो हम आपको एक बात क्लियर बता दें कि ओपन राउंड एडमिशन जो है वो आपका स्टार्ट हो चुका है। आप जो है वो ऑफिशियल नोटिस का वेट नहीं कीजिए, ठीक है। आपका बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज में जो है वो ओपन राउंड के तहत एडमिशन लिया जाने लगा है और अगर आप बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए होंगे, ठीक है, तो आप जो है वो 2023-25 के सेशन में अपना एडमिशन ले सकते हैं। अगर अभी तक जो है आपने एडमिशन नहीं लिया है तो आपका रैंक चाहे कितना भी अधिक हो, बहुत कम मार्क्स क्यों ना आया हो, फिर भी आप जो है वो ओपन राउंड में एडमिशन ले सकते हैं। बस एक कंडीशन यहाँ पे होना चाहिए कि आपने जो बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया हो। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि हमने जो बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दिया है तो क्या मेरा एडमिशन हो सकता है? तो यहाँ पे आपका जो है एडमिशन नहीं हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे एक जो कंडीशन रखा गया है वो यही है कि आपने जो बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रखा है, चाहे आपका वहाँ पे मार्क्स बहुत कम क्यों ना हो, एक दो ही क्यों ना हो, लेकिन आपका एडमिशन जो है वो हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि कब तक जो है वो आपका बीएड का एडमिशन चलेगा 2023-25 सेशन के लिए। तो देखिए ज़्यादातर जो है जब तक सीट आपका नहीं फुल होता है रजिस्ट्रेशन तक, जब तक आपका बीएड का रजिस्ट्रेशन नहीं होता तब तक बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज में जो है एडमिशन चलता रहता है। तो अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उस कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए। उसका अगर आपके पास नंबर नहीं है तो आप गूगल से सर्च कीजिए या फिर खुद उस कॉलेज में जाकर बात कीजिए। सभी प्राइवेट कॉलेज में लगभग आपका पंद्रह से बीस सीट जो है वो खाली है, ठीक है। और ये बात हम गारंटी के साथ बता सकते हैं, हर साल इतना खाली रह जाता है, तो आप जो है वो एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि हम जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ओबीसी से करते हैं, एसटी एससी से करते हैं, उनका कम रैंक कम रैंक था, तो क्या वो लोग ओपन राउंड के तहत एडमिशन ले सकते हैं? तो उनका भी एडमिशन हो सकता है। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से क्यों ना बिलोंग करते हैं, ओपन एडमिशन में आपका जो है वो एडमिशन हो जाएगा।
ठीक है। अब यहाँ पे चार्ज के बाद अगर बात करें फीस के बारे में, तो यहाँ पे हो सकता है कि बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज में आपको जो है वो दस से बीस हज़ार या इवन यहाँ तक तीस हज़ार तक देखा गया है कि थोड़ा सा चार्ज जो है वो आपको ज़्यादा लग सकता है। तो इतना आप जो है वो पे करके एडमिशन आप लोग जो है वो ले सकते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज या सेमी गवर्नमेंट कॉलेज में आपका बहुत कम चांस है कि एडमिशन होगा, क्योंकि वहाँ पे जो है वो लगभग सीट फुल हो चुका है, 99% सीट जो है फुल हो चुका है। तो आपका जो ओपन राउंड के तहत केवल ज़्यादातर जो है प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन होता है, ठीक है। तो आप लोग अभी तक अगर एडमिशन नहीं लिए हैं तो ये आपके पास जो है वो आखिरी मौका है। आप लोग कॉलेज से को विजिट कीजिए, कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए, आपका एडमिशन जो है वो हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कोई डाउट है, कोई भी चीज़ आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और बीएड के रिगार्डिंग सभी अपडेट को पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ।